मैं Amit Sharma, signet seeds company की तरफ से भारत के आप सभी किसान भाइयों का, हमारे समस्त दर्शकों का स्वागत करता हूं signet seeds कंपनी द्वारा आयोजित प्रोग्राम किसानों का हम सफ़र में। और किसान भाइयों, आज मैं मौजूद हूं गांव कोट मोहम्मद खान, जिला मोगा में, पंजाब में। और हमारे साथ मौजूद हैं इस गांव के, इस क्षेत्र के, इस प्रदेश के बड़े ही सम्मानित और प्रगतिशील किसान भाई, जैसा कि आप देख भी रहे हैं, और जिनमें से एक हैं श्री सूरज सिंह जी, जिन्होंने signet seeds कंपनी द्वारा विकसित एक ऐसी किस्म को लगाया है जिसने बासमती के क्षेत्र में क्रांति पैदा कर दी है। जी हाँ किसान भाइयों, यह है signet seeds कंपनी द्वारा विकसित बासमती किस्म सिगनेट सुपर ताज और इसका नंबर है सिगनेट 1105। ये जो लंबी लंबी वाली लहलहाती बालियाँ आप देख रहे हैं, बासमती के लंबे लंबे दाने, छोटा कद, गिरने की संभावना नहीं, यह है सिगनेट कंपनी का सुपर ताज 1105। और अब मैं ज़्यादा समय ना लेते हुए जो हमारे प्रगतिशील किसान हैं सूरज सिंह जी, इनसे जानूंगा कि इन्होंने सिगनेट सुपर ताज कौन से महीने में लगाया था और इनका तजुर्बा कैसा रहा इस वैरायटी के साथ। तो सूरज सिंह जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कंपनी के प्रोग्राम में।
जी।
हमारे दर्शकों को बताइए कि ये सिगनेट सुपर ताज 1105 आपने कौन से महीने में इसकी बिजाई की थी?
मैंने सर इसकी बिजाई सत्रह जुलाई को की थी, पनीरी रोपाई की थी।
सत्रह जुलाई को रोपाई की थी।
हाँ जी, पच्चीस पच्चीस तीस दिन की पनीरी थी तो इसकी अब बस दस पंद्रह दिन और लेगी, पकने वाली है।
अच्छा, बिजाई कितने दिन पहले की थी? ठीक है, दस पंद्रह दिन लेगी। तो आपके हिसाब से टोटल रोपाई करने के बाद कितने दिन में ये फसल पक के तैयार हो जाएगी?
रोपाई करने के बाद पचासी अठासी दिन ले लेगी, नब्बे दिन ले लेगी ज़्यादा से ज़्यादा।
मतलब कि पचासी अठासी दिन में ये फसल कट के तैयार है।
हाँ जी।
अच्छा, जैसा कि अभी हम खेत देख रहे हैं कि तो फसल देख के आपको कैसा लग रहा है, एक, एक किसान की दृष्टि से कि फसल कैसी लग रही है आपको?
हमको तो अच्छी लगती है दूसरी पंद्रह सौ नौ से ग्यारह इक्कीस से।
अच्छी लगती है। तो क्या अच्छा लग रहा है इसमें आपको? मतलब कि ऐसी अगर मैं आपसे पूछूं कि इसमें ऐसी कोई तीन विशेषता बताओ जो इसको अन्य बासमती की किस्मों से अलग और बेहतर साबित करती है, तो आप क्या बताना बताएंगे?
एक तो इसकी मुंजर लंबी है, दूसरा ये दूसरा ये टाइम कम लेती है और पराली भी इसकी कम है, ज़मीन सुधारने में ठीक थोड़ा वक्त लगेगा।
मुंजर मतलब जो उसकी बाली है वो लंबी है। अच्छा, यानी कि पराली भी कम है। जैसा कि आजकल एक समस्या चल रही है किसानों में पराली की, तो उस दृष्टि से भी एक अच्छा लाभकारी है किसानों के लिए। और बाली लंबी है, दाने अधिक हैं।
इसको दवाई की किसी की ज़रूरत खास नहीं पड़ती, माड़ी मोटी दवाई मारी ज़्यादा नहीं, स्प्रे की
अच्छा, यानी कि दवाई भी थोड़ा आपने औरों के वनस्पत कम की है इसमें।
जी।
तो जैसा कि अभी हम देख रहे हैं कि जो इसकी पत्तियां हैं वो बिल्कुल गहरी हरी हैं और पूरा खेत अभी हम देख भी रहे हैं कि पूरे खेत में आप देखोगे तो पत्तियां बिल्कुल गहरी हरी हैं, पौधा स्वस्थ है और बाली लंबी है, दाने अधिक हैं। और किसान भाइयों, मैं अभी आपको बता दूं कि सिगनेट सुपर ताज पिछले पिछले हफ्ते से लेकर अब तक कई खेत इसके कट के मंडियों में आ चुके हैं और 25 से लेके 26, 27, 28 कुंटल तक इसकी पैदावार किसानों को प्राप्त हो रही है और एक अच्छा मंडी मूल्य किसानों को इसका मिल रहा है। और बासमती के लंबे दानों के अंदर जो भी किस्में आती हैं उनमें सबसे कम समय में, यानी कि रोपाई के बाद 80-85 दिन के आसपास ये फसल कट के तैयार हो जाती है। अच्छा, दूसरा मैं जानना चाहूँगा, इस बीज के बारे में जानकारी कहाँ से लगी थी आपको?
मैं यूट्यूब से देखी थी जी।
यूट्यूब से, जो हमारे चैनल हैं signet seeds और Agri Boy Amit Sharma, उनसे।
हाँ जी।
तो हमारे किसान भाइयों को, जो और दर्शक हैं इस वीडियो को देख रहे हैं, तो उनको क्या कहना चाहेंगे?
मैं तो कहता हूँ कम समय की वैरायटी है, बहुत बढ़िया है, बढ़िया है, इसको लगाएं और जल्दी फसल खाली हो जाएगी अगली फसल लगाने के लिए।
यानी कि जो किसान आलू या मटर लगाना चाहते हैं उन्हें जल्दी
हाँ जी, आलू सब्जी लगाना चाहता है वो जल्दी लग जाएगी, ज़मीन तैयार हो जाएगी जल्दी अगली फसल के लिए।
अगली फसल के लिए, तो उस दृष्टि से भी ये लाभकारी है।
अच्छी है, हाँ जी।
तो जैसा कि सूरज सिंह जी ने बताया, अब और किसान हमारे साथ अवेलेबल हैं, तो इनसे भी हम जानेंगे कि जो अभी आप देख रहे हैं कि काफ़ी संख्या में किसान इस 1105 का निरीक्षण करने आए हैं, तो इनसे भी जानेंगे उनकी राय कि उन्हें ये बीज कैसा लगा। किसान भाइयों, अब मैं आपकी मुलाकात करा कराऊंगा एक अन्य प्रगतिशील किसान से, श्री सलविंदर सिंह जी से। तो सर आप बताइए कि जैसा कि आप सूरज सिंह जी का खेत देखने आए हैं, तो आपको अन्य बासमती की तुलना में इसमें क्या कुछ खूबियाँ नज़र आती हैं?
सर इसमें बहुत अच्छी वैरायटी आपकी सिगनेट कंपनी ने पैदा की है।
जी।
तो सबसे खूबी इसमें ये है सर, ये बहुत लेट लगी। इसमें कणक बीजी, कणक कट्टी, उसके बाद मूंगी लाया, मूंगी बिजाई की थी, मूंगी कट्टी। चलो सिगनेट कंपनी का बीज तैयार है। इसमें अभी अस्सी दिन भी नहीं हुआ लगे को पौध पट कर, ते अब अभी झाड़ पर पता लगूगा क्या झाड़ देती है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल,
ते तुम लोग बोलते हो सताई अठाई क्वांटल, चलो पच्चीस क्वांटल भी दे दे, बहुत अच्छा है।
बहुत अच्छा है। तो चलो, एक पैदावार आना तो एक आगे की बात है, लेकिन अभी जो आप फसल देख रहे हैं उसमें आप बताइए कि आपको क्या खूबी नज़र आती है, इसकी बाली के दाने, पौधा कैसा है, बीमारी कोई है या नहीं है, वो जानना चाहते हैं।
आगे की बात है। हाँ। सर अभी तो बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है, पत्ता बहुत हरे हैं भी, कोई फंगी साइड नहीं, हरे हरे पत्तियां दिख रहे हैं, हरी पत्ती से फसल पकेगा, झाड़ अच्छा ही देगा।
जी। जी, ये बहुत एक अच्छा इन्होंने बात बताई कि जिस धान के पौधों की पत्तियां हरी रहती हैं आखिरी तक, उनमें क्लोरोफिल बनता है और बाली में दाने बनने की जो प्रक्रिया है वो चलती रहती है, दाने अधिक बनते हैं। और इसके अंदर भी जैसा आप देखेंगे कि बाली में दाने नीचे से ऊपर तक पूरे पूरे बने हुए हैं। तो ये एक अपने आप में बड़ी एक अच्छी खासियत है इस वैरायटी की। तो हमारे किसान भाइयों को क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
सर चलो सबको संदेश देते हैं भी कोई दो दो चार चार किला थोड़ा थोड़ा फसल लगाओ, लगा कर देखो, अपना आप तजर्बा करो, चलो फिर भी चेक करो, दो किला चार किला जितनी किसी की हैसियत पैती है, कोई दस किला लगाता है, दो किला लगा ले, एक किला लगा ले, आप आप ही लगा के देखो और चेक करो, लगा के चेक करो, तजुर्बा जरूर करें, चाहे बासमती का हो, चाहे झोना आप पैंतालीस बोलते हैं सिगनेट का, और अठासी बोलते हैं और पचवंजा, सब वैरायटी को लगा कर चेक करो, फिर पता लगता है।
जी, लगा के देखें, एक बार अपने आप लगा के देखें, तजुर्बा जरूर करें, बहुत अच्छी बात है। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल जी,
चलो दूसरे खेत में अच्छा लगता ही लगता है, अपने खेत लगाओ, असल पूरा हिसाब किताब फिर बाद में पता लगता है।
अपने खेत में लगा के देखो, तो ये एक बहुत एक अच्छी बात इन्होंने बताई कि खाली देखने से ही कुछ नहीं होगा, आपको एक बार अपने खेत में इसका ट्रायल लेना पड़ेगा और एक बार आप इसको लगाकर ज़रूर देखें सिग्नेट कंपनी के धान की वैरायटियों को, जिसमें बासमती किस्म के अंदर सिग्नेट सुपर ताज, सिग्नेट 1105, अगर कोई मोटा धान या मोटा मतलब परमल जोना लगाना चाहता है तो वो सिग्नेट कंपनी का राजा सुपर 45, दबंग 55 और राजा गोल्ड 88 लगा सकता है। तो आप सब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतनी अच्छी जानकारी हमारे किसान भाइयों को दी।
सर आप ये तो धान की वैरायटी होगी, इसकी बात तो होगी, अब हमारे आगे गेहूँ कणक बीजनी गेहूँ की वैरायटी के बारे में कुछ बताएं आप।
अच्छा, तो बहुत एक, एक अच्छा प्रश्न है कि हमारे किसान भाई साहब का कि धान की फसल तकरीबन तकरीबन तैयार है और हफ्ते दस दिन में कटाई पे आ जाएगी। तो अब किसान के मन में अगला प्रश्न ये है कि जो अगली फसल होने वाली है वो है गेहूँ। तो गेहूँ की ऐसी कौन सी किस्म लगाई जाए जो जो उचित समय में पककर किसानों को अच्छा लाभ दें। तो उसके अंदर signet seeds कंपनी की कनक की दो वैरायटी हैं, जिनमें एक है सिग्नेट सुपर हंड्रेड जो पिछले दो तीन वर्षों से किसान लोग लगा रहे हैं और 25 से लेकर सताईस अट्ठाईस कुंटल तक उसकी पैदावार किसान लोग मौसम सही रहने पर प्राप्त कर रहे हैं। उसकी खासियत यह है कि उसमें एक तो गिरने की कोई समस्या नहीं है, पीला रतवा उसमें नहीं आता, पीली कुंगी जिसको हम पंजाब में बोलते हैं। दूसरा, जो किसान भाई तूड़ी भूसा लेना चाहते हैं उनके लिए भी वो काफ़ी ला, लाभप्रद है। इसके अलावा एक वैरायटी हमारी और है सिग्नेट सरकार गोल्ड सिग्नेट 101, तो इस वैरायटी को लगाकर भी आप लोग अच्छा लाभ कमा सकते हैं। यह वैरायटी 25 अक्टूबर से लेकर 25 नवंबर तक किसान खेतों में लगाई जाएगी और इसका जो पैदावार है वो 25 से अट्ठाईस उनतीस कुंटल तक किसान लोग ले सकते हैं। और जो सुपर हंड्रेड है इसको आप नवंबर के पहले हफ्ते से लेके और दिसंबर के आखिरी हफ्ते तक लगा सकते हैं। तो जो किसान भाई आलू या गन्ने की फसल लेने के बाद धान गेहूं लगाना चाहते हैं वो सिग्नेट सुपर हंड्रेड लगाकर अधिक लाभ कमा सकते हैं। तो ये मेरा ये कुछ वैरायटी थी और सभी किसान भाइयों से ये आग्रह है कि signet seeds कंपनी के जो यूट्यूब चैनल हैं signet seeds और Agri Boy Amit Sharma को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में किसान मित्रों में शेयर करें। आप सभी का और आप सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद।